हेलो नमस्कार, welcome to InculcateLearning. तो जो शॉर्ट क्रिस्प टॉपिक्स हम कर रहे हैं जिनमें हम फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन इंक्लूड कर रहे हैं ताकि ऑन the spot आपको ध्यान आ जाए कि किस तरीके के क्वेश्चन, एक आधा जो फैक्चुअल क्वेश्चन निकल जाता है एग्जाम में तो वो रह जाता है हमारा। तो उसी से रिलेटेड हमारा नेक्स्ट टॉपिक है मैकलेंड की human motivation theory. This is presented by me Ravina. अगर आपको वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लग रही हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जो आप InculcateLearning को कर सकते हैं। इससे पहले हम मैस्लो की थियरी जो है उसके बारे में बात कर चुके हैं। हायरार्किकल नीड की थियरी है वो, जिसमें आपको जो हायरार्की है नीड्स की वो याद रखनी पड़ेगी। अगर हम मैकलैंड्स की बात करें तो नाइनटीन फोर्टीज़ में अब्राहम मैस्लो ने थियरी ऑफ नीड्स क्रिएट की थी और 1961 में एक बुक थी अचीविंग सोसाइटी, जो कि उसमें डेविड मैकलैंड ने इन सब चीज़ों के बारे में बात की थी, यानी जो ये ह्यूमन मोटिवेशन थियरी है इसकी बात की थी। अकॉर्डिंग टू मैकलैंड तीन मोटिवेटर्स होते हैं। सो उन्होंने थ्री मोटिवेटर्स को आइडेंटिफाई किया। नीड फॉर अचीवमेंट, कि आपको कुछ अचीव करना है या कोई गोल हासिल करना है, सो वो आपके लिए क्या बनेगा, एक मोटिवेटर या एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन लगा लीजिए एक तरीके से, या आपके अंदर से आ रहा है तो इंट्रिंसिक मोटिवेशन हो जाएगा। So need for achievement, need for affiliation, कि आप किसी और के या तो ग्रुप में इंक्लूड होना चाह रहे हैं या आप चाह रहे हैं कि कोई आपको रिकग्नाइज करे, आपको अच्छा समझे या आप उसको अच्छे लगें। So basically need for affiliation. और एक है नीड फॉर पावर, जहाँ पे आप पावर की जो भूख होती है या पावर की जो नीड होती है वो वो आपको क्या करती है, एक ड्राइव की तरह काम करती है वहां पे, ठीक है। तो ये तीन जो है मोटिवेटर्स आपको नाम याद रखने हैं। People will have different characteristics depending on their dominant motivator. तो इन तीनों में से कौन सा डोमिनेंस में है आपके लिए? अगर आप जो है रिश्तों में बिलीव करते हैं या जो आप अचीवमेंट या पावर से ज्यादा लेना देना नहीं है, तो आप एफिलिएशन की नीड जो है डोमिनेंट हो रही है आपके ऊपर, या हो सकता है कि आप रिश्ते वगैरह सब चीजों को ताक पे लगा दें सिर्फ पावर के लिए या अचीवमेंट के लिए। तो वो डिपेंड करेगा इंडिविजुअल डिफरेंसेस के बेसिस पे कि डोमिनेंट मोटिवेटर कौन सा है। हो सकता है आपको एक स्टेटमेंट दे दी जाए और पूछा जाए कि इस स्टेटमेंट में कौन सा डोमिनेंस जो है वो आपको अकॉर्डिंग टू मैकलैंड दिख रहा है। सो आपको ये चीज ध्यान रखनी है कि ये तीन तरीके के ही मोटिवेटर्स की उन्होंने बात की है। अब ये मोटिवेटर्स जो हैं ये लर्न्ड हैं, यानी कि आप इनको सीख सकते हैं, या क्योंकि शुरू से बचपन से तो आपको एकदम से नीड फॉर अचीवमेंट नहीं फील होगी, ना ही नीड फॉर पावर होगी। सो वो क्या सिचुएशन है कि ये आप इनको सीखते हैं जैसे जैसे आपकी लाइफ आगे बढ़ती है, तो सीखते हैं, इसीलिए लर्न्ड नीड्स थियरी भी बोलते हैं इसको। सो लर्न्ड नीड थियरी किसको बोलते हैं वो भी आपको पता होना चाहिए कि दूसरा नाम क्या है इसका। ऑल्दो ये तीन जो है मोटिवेटर या जो तीन नीड्स हैं वो इन्होंने मैकलैंड ने बताई थी तीनों के तीनों, लेकिन 1988 में एक फोर्थ नीड जो है वो इसमें एडअप की गई, वो थी नीड फॉर अवॉइडेंस। ठीक है, तो ये चार पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। नीड फॉर अचीवमेंट की बात करें तो आपको एन ए सी एच भी लिखा मिल जाएगा किसी बुक में, या फिर हो सकता है एग्जाम में भी इसी तरीके से कुछ पूछ लें। सो वो क्या होगी, नीड टू अचीव, एक्सेल या सक्सीड, वो किसकी इंडिविजुअल की डिजायर होगी कोई भी चीज अकम्प्लिश या अचीव करने के लिए।
नीड फॉर पावर की अगर बात करें तो ह्यूमन डिजायर होती है कि आप जो है एक स्टेटस को, पावर को, मतलब आप एक पावरफुल ओहदे को एंजॉय करते हैं, कोई रेयर ही होगा जो शायद ना करे। सो, वो क्या है, वो ह्यूमन डिजायर है और उसी को इन्होंने नीड फॉर पावर बोला कि स्ट्रॉन्ग डिजायर जो है वो आपके जो इम्पैक्ट डालते हैं आप उस चीज़ के ऊपर, आपके ऊपर इन्फ्लुएंस होगा उस चीज़ का। नीड फॉर एफिलिएशन, जिसमें need for being affiliated with their fellow human beings, यानी कि आपके अंदर डिजायर होती है कि आप किसी, आपको मान लीजिए कोई सेकंड दूसरे जेंडर का इंसान पसंद है, आप लड़की हैं, आपको कोई लड़का पसंद आ गया या वाइस वर्सा, सो आपको क्या होगा कि आप चाहेंगे कि वो इंसान आपको कॉम्प्लीमेंट करे या आपको अच्छी चीजें बोले या आपसे बात करे। सो वो क्या है, वो नीड फॉर एफिलिएशन है। आप एफिलिएट कर रहे हैं, आप चाह रहे हैं, डिजायर है आपके अंदर कि अगले इंसान के साथ एक फ्रेंडली रिलेशनशिप आप मेंटेन करें। नीड फॉर अवॉइडेंस जो कि 1988 में इंक्लूड की गई, it functions to motivate people to avoid situations and people with which they have और expect to have unpleasant experience. तो इसके में क्या होता है कि आप अवॉइड करते हैं उस इंसान के साथ रहना जहाँ से आपको नेगेटिव फीलिंग आए या डिमोटिवेटेड आप फील करें, तो आप उन सिचुएशंस को और उन लोगों को थोड़ा अवॉइड करना ही पसंद करते हैं। ये है नीड फॉर अवॉइडेंस। तो ये चार की चार नीड जो है वो आपको पता होनी चाहिए, एग्जाम में कभी भी जो है इनके नाम पूछे जा सकते हैं। So this was all about today. I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जो है InculcateLearning को कर सकते हैं। So thank you so much for watching.